डीडी किसान बदलते भारत की शान डीडी किसान बदलते भारत की शान किसान बदलते भारत की शान वह रेट ना गुस्सा क्यों होती हो तुम्हें तो पताई है पापा की तबियाट ठीक नहीं है इसलिए टाइम नहीं दे पा रहा हुए है हाँ वही सब्किलिए टाइम है तुमारे पास योगा के लिए भी टाईम है लेकिन मेरे लिए टाइम नहीं है तुम्हारे पास है क्या अशिक सिच जैसे बाते करती हो मैं वहां योग आसन के लिए जाता हूं ताइम पास के लिए नहीं योग अप्यास के बाहने उस इंस्ट्राक्टर के साथ और वो तो खुप सुड़त भी है कहीं उससे देखकर तुम्हारा नियत ना फिर संजाए जी रश्मी तुम्हारे मूझ से यह सब और वो भी मेरे लिए लगता है हमारे रिष्टें में बरोसा या विश्वास नाम का कोई चीज ही नहीं है मैं समस्टें फिर विश्वास रहता तो तुम ऐसी बातें नहीं करते हैं मैं चलता हूं वैसे भी यह सईस्थ देती नहीं बात करने करें अरे बाबा रुको तो सॉर्य असल में थोड़े दिनों से में बहुत ज़रा तर्शन में इसलिए कुछ भी बख रहे हैं वजय क्या है पिताजे जल्दे से मेरा साध्य करवाना जाता है दो तिन जगह से रिस्ते भी आए हैं तुम्हारे बाड़े में कह कह के में रुक जाते हूं कहने ही पाई क्योंकि त तो फिर सिध्धा नाम बोल देंगे तुम चेंता मत करो मैं जल्दी कुछ नंकुछ करता हूं और फिर तुम है क्यों मैं खुछ जाकर तुम्हारे पिताजी से भाद करूंगा तुम्हें मांगूंगा ज़्यादा देड़ होने से में कुछ नहीं कर पाउंगे बोल देते वह तो हम होने नहीं देंगे अच्छा क्या करने के सोच रहे हूं अब नहीं बताऊंगा पहले कर लेने दो फिर बताऊंगा वाह मुझे भी नहीं बोल सकते हो नहीं क्योंकि अब बताऊंगा तो तुम विश्वास नहीं करें तुम मानों कि नहीं मतलब मुझे जो पसंद नहीं ऐसा कुछ करने वाले हो क्या है रश्मी मेरे उपर विश्वास रखो मैं कुछ अच्छा ही करूंगा कि अच्छा ही करूंगा तुम में तुम अच्छा है मा, मैं आज तुम लोगों को सलबासन सिखाऊंगा इस आसन से कमर दर्द, पीठ का दर्द, पेरो का दर्द, वायूजनिक दर्द, नाश होता है क्योंकि तुम्हें कमर दर्द बहुत सताता है मा, ये आसन तुम्हारे लिए बहुत लाबदायक होगा हाँ बेटा, इस दर्द को अगर मैं काबू में करने तो बहुत आरभ मिलेगा कमर और पीठ के सनायू मजबूत करने के लिए ये बहुत स्रेश्थ आसन है तो मैं शुरू करूँ हाँ, करें सबसे पहले यूँ पेट के बल ले जाईए अब अपने दोनों हाँ को जांगो के नीचे इस तरह से रखिए अब दोनों पेरों को बिना मोड़े धीरे धीरे ऊपर उठाए अब अपने शमता अनुसार कुछ समय तक इसी स्थिती पर रहने की कोशिश की दो अब धीरे धीरे अपने पेरों को पूर्व स्थिती पर लाईए लेकिन एक बात है जमीन पर लेटते समय सास लेना और पेरों को उपर उठाते समय सास रोकना और अंत में पेरों को नीचे लाते समय सास छोड़ना चाहिए और ये आशन अपने शमता अनुसार ही करना चाहिए अब तुम लोग शुरू करो अड़े धी तू क्या हो रहा है आईए चचा जी मैं अपने परिवार वालों को योगा सिखा रहा था ओ जीवन आओ बैठो चांते हो जीवन जब से मी योगा शुरू किया हो तब से मेरा फाइड़ा हुआ है शरीर और मन दुनों हलका रहने लगा है अच्छा हम लोग रोज दिवी पर योगा देखते हैं आपको भी करना चाहिए चाचा यह अत्यंत लाव दायक है हाँ शाया तुम थिक्के रहे हैं उमर के साथ साथ सोरी को भी अच्छा योगोई भस से अलस्त दूर होती है ना बिलकुल चाचा अगर आप चाहे तो हमारे साथ भी अभ्यास कर सकते हैं जोग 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 बैटा हम काल से ही आते हैं तो भीर अप लोग जरी रखिये मैं अज बस डेखता हूं कोई आपती तो नहीं है ना नहीं चाचा आप बैठिये हम लोग शुरू करते हैं तो मैं कह रहा था सबसे पहले अपने पेट के बल यू लेज जाए कर दो कर दम मैं कर दुरू कर च Вас तो कर दो झाल झाल जब तप्ती है धर्वी सूरज उगलता है आग धंड में जब सर्दी जमा देती सब के हाग सब छुप जाते अपने अपने घरों में तब बाहर निकलता है सिर्फ एक इंसान भरने के लिए हम सब का पेट खून को पसीने की तरह देता बहा ठक जाता छुलस जाता हो जाता बीमार तब उसकी सेहत का ध्यान रखता सिर्फ डीडी किसान देखिए स्वस्त किसान शनिवार शाम छे बजे लाइव सिर्फ दूरदर्शन किसान चैनल पर चैली जी यह आज रिंकू कहा गया बजर की तरफ आपके लिए फल लाने चलो उसके छलते आजकल मुझे बहुत अरम मेसुस हो रहा है ठीकी बोला था उसने योगी मेरे दट का निदान है हां लेकिन सीमी की चिंटा लगे रहती है भगवान कब उससे देखेंगे उसको लेके ज़्यादा चिंटा मत करो शादी व्या यह सब संजोग की बात होती है जब होना है ज़रूर होगा अभी तो वह नोकरी भी कर रही है लेकिन मुझे यह लिंकु को लेके जरू चिंता है आजकल वो योग को लेके इतना वियस्त हो गया है उसे तो नोकरी ढूनने कभी समय नहीं है हां में भी वही सूस रही थी अच्छा अभी चोड़ो यह सब जब उसके पास शिख्षा दिख्षा दोनों है कुछ ना कुछ तो उससे मिली जाएगी जीवन निर्वा करने के लिए शायद हम सही कहने हैं कि तुम अक्केली यह सब डिशिशन ने ले सकते हो यह मेरी जिंदिकी का सवाल है वो योगा सिखाकर तुम क्या इंकम कर लगे पहले मेरी बात तो सुनने मैंने कभी नहीं सोचा था कि योगा सिखाकर मैं कुछ कमा पाऊंगा लेकिन जब मैंने देखा कि लोग मेरे सेंटर पर धीरे धीरे आने लगे तादात बढ़ता गया तब मुझे एसास हुआ कि मैं योगा सिखाकर इंकम कर सकता हूं और मेरा कॉन्फिडेंस लेफिल बढ़ गया अब मैं द्रियहता के साथ कह सकता हूं कि मैं योगा सेंटर खोल कर तन मन और था इनों को मजबूत रख सकता हूं संसर चलाने लाइक रखम कमा लोगे तो रुको तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूं टीक है मैं तो समझ गहीं लेकिन पापा एक मिनिट में इंकाड कर देंगे देखना वह एक दिन जरू समझेंगे सच एक बार शुरू करने दो फिर देखना हमारा सारा टेंशन खतम हो जाए सच? सच जी पापा कुछ कहना है? तुमसे कुछ बात करनी थी जी कहिए तुमारी मा ने मुझे उम्हारा जो योगा सेंटर खुलने की इच्छा है उसके बारे में बताया मुझे कोई इतराज नहीं है पैसा देने में लेकिन इस बारे में और एक बड़ सोचने की ज़रूरत है ताकि तुमारा इस काम से पैसा और समय दोनों बर्बाद ना हो बर्बाद आप बिल्कुल टेंचिन मत लीजे पापा मैं हंड्रिट परसंट श्योर हूं कि ऐसा कुछ नहीं होगा आपको याद है पापा आप ही थो हमें सिखाय करते थे कि अगर कोई भी काम पूरी निश्था और आत्म विश्वास के साथ किया जाए तो इस काम में सफलता जरूर मिलती है ठीक है पर देखना कि बाद में पस्तावा ना हो पच्चताने का तो नौबत ही नहीं आएगा पापा आप जैसे एक फर्क महसूस कर रहे योगा के बाद जरा सोचिए ऐसे लाखों लोग होंगे जिन्हें योगा की जरूरत है और अगर हम जैसे लोग योगा को उन तक पहुंचा सके तो उन्हें और हमें कितना फाइदा हो सकता है तो ठीक है मैं कल बैंक से पेसा निकलवा दूंगा तुम अपना काम शुरू करो धन्यवाद पापा मेरे उपर भरोजा रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आज तुम लोग का पहला दिन है और तुम लोग को ये योग साधना प्रारंब करना पड़ेगा सूर्या नमस्कार से वैसे योग साधना योग अभ्यास प्रनायम और ध्यान का एक संग मिश्रन है और इन तीनों के अभ्यास तक पहुँचने से पहले ये सूर्या नमस्कार करना बहुत आवश्यक है सूर्या नमस्कार के अंदर दस शारेरिक भंगिमाये हैं आज तुम लोग यही करोगे तो फिर प्रारंब करें कर दो प्रांब करें कर दो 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 बजे सिर्फ डीडी किसान पर अब तुम लोगों में से ये अभ्यास कौन करना चाहेगा मैं करना चाहूंगी स्निक्धा आजाओ ध्यान से देखना अब स्निक्धा सूर्य नमस्कार करके दिखाएंगी ध्यान से देखो बहुत अच्छे अपने जगा पर जाके बैठो देख लिया सबने कैसे किया स्निक्धा ने बहुत अच्छे झाल झाल क्या हो, कुच्छ प्रोब्लम है क्या? नहीं, प्रोब्लम तो नहीं है, तो? मैं सोच रहाता कि कैनिडेट से तिना जाधा हो गया है, तो मेरे लिए संभालना बहुत मुश्किल हो गया है, क्यों ना हम लोग एक याद दो इंस्ट्राक्टर को रख ले? हाँ, मैं भी वो ही सोच रहे थी, तो फिर एक काम करते हैं, कल दो तीन इंस्ट्राक्टर के साथ बात करते हैं, अच्छा रहेगा साइद, है ना? हाँ, वो ही, मैं भी यही सोच रहे थी, तो इसी बात के लिए तुम टेंशन में थे? कितना है? तैन थाउज़न हैं, तैन? हाँ, दिखा न, टेन? हाँ, बाबा अज इतनी दिर तक नहीं आया हैं, हमेशा खाने के समय पर आजाता है, अज जरू कुछ हुआ होगा, ज़्यादा चिंता मत करो, उसका योगा सेंटर अच्छा चल रहा है, उसी में वेस्ट हो गया होगा, उसका सफलता देखके खुसी होता है, सस कह रहे हैं, आपकी बिमारी की वेज़े से ही तो उसने योगा सिखा था, और अब वही योगा एक अगरटा से सीखकर, योगा सिंटर खुलने का साहस क्या, ये कोई छोटी बात है? वो तो सुचा ही नहीं था, कि ये योगा सिंटर के साथ कोई इतना आगे जाएगा, हमने जो ना सुचा था, वो उसने कर डिखाए, वेटा, ये किसकी गारी है? पापा, वो हमारी गारी है. और ये कौन है? ये हमारी होने वाली बुभू रस्मी है. क्या? हाँ, मैंने आपको बताया नहीं था. अच्चा, जे छोड़के सबको ये बात पता था. क्या है, क्या है, ये से अच्चा बाते, ये ये गारी बाते, बुभू लाटे, बुभू लाटे, बुचा को सर्प्राइस कर दिया. झालुझ, बुभू झालुझ, वे बुझ बुभू.